दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे literary criticism में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट वर्क को। इस वर्क का नाम है, ये एक ऐसे है जिसका नाम है the death of the author. इस ऐसे को लिखा था एक फ्रेंच क्रिटिक Roland Barthes ने। दोस्तों, अगर हम literary criticism को पढ़ रहे हैं तो आपको ये ऐसे के बारे में और इस ऐसे में क्या-क्या डिस्कस किया है ये भी जानना बहुत ज़रूरी है। चलिए मैं शुरू करता हूँ, जितना क्लियरली हो सके उतना क्लियरली इसको समझाने की कोशिश करूँगा।
दोस्तों, ऐसे कोई बहुत बड़ा ऐसे नहीं है, ये छोटा सा ऐसे है, लेकिन literary criticism में इसकी अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंस है। चलिए आज हम पढ़ेंगे Roland Barthes का लिखा हुआ essay the death of the author. इस ऐसे को पढ़ने से पहले आपके दिमाग में ये ज़रूर आना चाहिए कि ये आदमी कौन है जिसने ऐसे को शुरू करने से पहले ही ऑथर को मार दिया। यहाँ पर दोस्तों सच में किसी ऑथर को मारने की बात नहीं की गई है। इस ऐसे की स्टार्टिंग में ये एक फ्रेंच नोवेलिस्ट का नाम लेते हैं जिनका नाम है ऑनरे डी बल्जाक। ठीक है, अगर मैंने गलत प्रोनाउंस किया हो तो सॉरी। ये एक नोवेलिस्ट हैं, फ्रेंच नोवेलिस्ट। अब फ्रेंच नोवेलिस्ट ही इन्होंने क्यों लिए? क्योंकि ये खुद फ्रेंच क्रिटिक थे, शायद इसलिए। तो उनकी एक बहुत फेमस नोवेल है, एक फेमस वर्क है सारासन नाम का। उसकी कुछ लाइंस उठाते हैं the woman her self करके। उन लाइंस को लिखने के बाद, पूरे सेंटेंसेस को लिखने के बाद वो सवाल पूछते हैं कि क्या आप अंदाज़ा लगा सकते हो कि इस स्टोरी में किसकी आवाज़ है? ऑथर की आवाज़ है, स्टोरी के हीरो की आवाज़ है, रोमांटिक फिलॉसफी की आवाज़ है, ऑथर की पर्सनल एक्सपीरियंसेस जो उसने फील किए हैं उनकी आवाज़ है, या ऑथर यहाँ पर फेमिनिज्म का स्टैंड ले रहे हैं। देखो, इनमें से एक भी सवाल का जवाब देने से पहले समझ लो कि यहाँ पर Roland Barthes सारी आइडेंटिटीज़ को इरेज करने की बात कर रहे हैं। पुराने टाइम पर जो क्रिटिसिज्म होता था वो ऐसे ही होता था कि ऑथर की बायोग्राफी पर ज़्यादा जोर दिया जाता था बजाय कि टेक्स्ट पर फोकस करने के। कि ये बोलते हैं कि ऑथर का किसी भी वर्क को लिखने में कोई भी रोल नहीं होता, वो बस एक नरेटर का काम करता है, एक मीडिएटर का काम करता है। मीडिएटर क्या होता है? जिसे बस रीडर से टेक्स्ट को मिलवाना होता है, एक चीज़ को दूसरी चीज़ से मिलवाना होता है, और उसे उसके वर्क के लिए, उसे उसके नरेशन के लिए एडमायर किया जाना चाहिए, लेकिन कभी भी उसे एक इन्वेंटर की तरह नहीं देखा जाना चाहिए। मतलब इसने इस कहानी को इन्वेंट किया है या इसका ओरिजिन भी इसी ने किया है, ऐसा कुछ नहीं होता। कि हम क्या करते हैं, किसी भी वर्क को पढ़ने के लिए ऑथर की पर्सनल लाइफ में ज़्यादा इंटरेस्टेड होते हैं बजाय कि टेक्स्ट की। हम टेक्स्ट को एक सिंगल पर्सन के पॉइंट ऑफ व्यू से देखते हैं, जैसा वो दिखाएगा हम देखेंगे। ऐसा मानते हैं कि ये वर्क सिर्फ इसके ऑथर के अंदर जिंदा है, खुद अपने आप में इसकी कोई पहचान नहीं है। लेकिन Roland Barthes बोलते हैं कि ये चीज़ कब जाकर कम हुई, जब फ्रेंच सिंबलिस्ट पोएट्स मार्केट में आ गए। फ्रेंच सिंबलिस्ट पोएट्स के ऊपर मैंने एक पर्टिकुलर वीडियो बना रखी है, पर्टिकुलरली ये किसका नाम लेते हैं? स्टीफन मलामे का। इनकी भी बात की थी मैंने अपनी सिंबोलिज्म वाली वीडियो में। ये एक फ्रेंच सिंबोलिस्ट पोएट थे, वापस एक फ्रेंच सिंबोलिस्ट पोएट का एग्जाम्पल ले रहे हैं क्योंकि ये खुद फ्रेंच थे। तो स्टीफन मलामे एक सिंबोलिस्ट पोएट, इनके लिए ये बोलते हैं कि इन्होंने दुनिया को एक नया तरीका सिखाया कि लैंग्वेज को ऑथर से किस तरह से अलग किया जाए, लैंग्वेज और ऑथर को कैसे सेपरेट किया जाए, क्योंकि आजकल ऑथर को न जाने क्यों उस वर्क के ऑनर की तरह देखा जाता है। जो उसने लिखा है ना वर्क, उस वर्क के ऑनर की तरह देखा जाता है कि वो वर्क पब्लिश होने के बाद में भी उसी की प्रॉपर्टी है, जबकि ऑथर का वर्क पब्लिश होने के बाद पब्लिक प्रॉपर्टी बन जाता है। मलार्मे मानते थे कि लैंग्वेज हमसे बात करती है, ना कि ऑथर हमसे बात करता है, तो लैंग्वेज पर ज़्यादा फोकस करना चाहिए। इनके अलावा एक और फ्रेंच सिंबलिस्ट थे पॉल बेलरी, उन्होंने भी सेम इन्हीं की तरह बात की है कि ऑथर को सुप्रीम नहीं देखा जाना चाहिए। एक बार ऑथर को हटा दो, आपको टेक्स्ट में रेडिकल चेंज मिलेगा, क्योंकि ऑथर के रहने से लगता है जैसे वो इस टेक्स्ट का पास्ट है। अगर आपको इस टेक्स्ट का पास्ट जानना है तो आप ऑथर की लाइफ को पढ़ लो। ऑथर को सिर्फ एक स्क्रिप्टर की तरह देखा जाना चाहिए। क्या बोलते हैं कि ऑथर को सिर्फ एक स्क्रिप्टर की तरह देखना चाहिए। ये स्क्रिप्टर क्या होता है? मतलब ऐसा मानो कि कैटलॉग देखा है कभी? हाँ, कैटलॉग देखा है। तो स्टोरीज पहले से मौजूद है, कहानियां पहले से मौजूद है, पोएम्स पहले से मौजूद है किसी कैटलॉग की तरह, और ऑथर का काम क्या है, उन सारे एलिमेंट्स को कलेक्ट करे एक जगह पर और अपने स्क्रिप्टर वाला काम करे, यानी सब चीज़ों को अरेंज करे और एक टेक्स्ट बनाए। खुद को ओरिजिनेटर ना समझे, खुद को ऑनर ना समझे, कुल मिलाकर खुद को उस टेक्स्ट का भगवान, गॉड ना समझे। क्योंकि ये मेरा पर्सनल पॉइंट ऑफ व्यू है कि जब वो आया था इस दुनिया में तो खाली दिमाग आया था दुनिया में। जब उसे सारी चीज़ें यहाँ पर मिली, जब उसने देखी, तभी तो उसे लिखने का आइडिया आया। तो चीज़ें पहले से मौजूद है, कहानियाँ पहले से मौजूद है, उन, उसका काम क्या है, सिर्फ एक स्क्रिप्टर का काम है जो चीज़ों को अरेंज करेगा। फिर जब वो टेक्स्ट तैयार हो जाता है, वो बन जाती है पब्लिक प्रॉपर्टी, और रीडर चाहे जैसे उसका मतलब निकाले, उस टेक्स्ट की फाइनल डेस्टिनेशन है रीडर। रीडर जब उस टेक्स्ट को पढ़ेगा तभी उसका कोई मतलब निकलेगा, ऑथर का उस पर कोई राइट नहीं होता, क्योंकि टेक्स्ट अपने आप में मल्टी डायमेंशनल होता है। मतलब आज आप देख लो, गीता के श्लोक्स हैं, हर कोई उन श्लोक्स का मतलब अपने हिसाब से निकालता है। एक बिजनेसमैन अपने हिसाब से निकालता है, तो कोई मन की शांति पाने वाला अपने हिसाब से निकालता है। हो सकता है कि सौ साल बाद जाकर लोग अपने हिसाब से उन श्लोक्स का मतलब निकालें। अब यहाँ पर Roland Barthes क्या बोलते हैं कि आपकी गलती क्या होगी, अगर आप उस टेक्स्ट को यानी उन श्लोक्स को लिखने वाले से जोड़कर देखोगे तो आप टेक्स्ट की लिमिट्स, बाउंड्रीज बना दोगे कि गीता किसने लिखी होगी।
उसकी लाइफ कैसी रही होगी जो उसने ऐसी बातें लिख दी, किसने लिखी होगी, इस चीज़ से मतलब नहीं है। मतलब इससे है कि टेक्स्ट का कोई भी फिक्स्ड मीनिंग नहीं है, टेक्स्ट अपने आप में मल्टी डायमेंशनल है, आगे जाकर उसी टेक्स्ट के अलग-अलग मतलब निकाले जाएंगे। तो ऐसे की शुरुआत में जब उन्होंने सवाल पूछा था ना कि बताओ किसकी वॉइस है, तो यहाँ पर कोई भी एक सिंगल वॉइस नहीं है। इसका जवाब यह है कि यहाँ पर कोई भी एक सिंगल वॉइस नहीं है, मल्टीपल मीनिंग्स हैं, पढ़ने वालों पर डिपेंड करता है कि वो कैसे लेता है टेक्स्ट को। जैसे एंशिएंट ग्रीक टाइम के टेक्स्ट को उठाकर देख, देख लो, अलग-अलग डबल डबल टाइप के मीनिंग्स होते थे। तो यहाँ पर इनका पॉइंट ये है कि रीडर को फोकस में लाओ, क्योंकि क्लासिकल टाइम से लेकर अभी तक किसी ने भी रीडर पर फोकस नहीं किया है, जबकि रीडर का राइटर से ज़्यादा एक्टिव रोल होता है किसी भी टेक्स्ट पर। तो ऑथर मरेगा तभी जाकर रीडर पैदा होगा। यहीं पर इस टेक्स्ट की समरी पूरी होती है। अब मैं थोड़ा सा इस स्टेटमेंट को पढ़कर अंदाज़ा लगाता हूं कि रीडर रिस्पॉन्स थ्योरी की तरफ ये ज़्यादा झुके हुए हैं और न्यू क्रिटिसिज्म की तरफ। ध्यान रखना दोस्तों, जिस सेंचुरी में ये वर्क्स लिखे जा रहे थे ना, उस सेंचुरी में टी एस एलियट उन पहले लोगों में से थे जिन्होंने ये ऑथर के रोल को कम करने वाली बात कही थी। उनके most celebrated essay tradition and the individual talent में, अगर आपने पढ़ा हो तो, तो बार्थ बस इस चीज़ को थोड़ा आगे ले जाते हैं और काफ़ी हद तक हम इनको डीकंस्ट्रक्शन थ्योरी के करीब मान सकते हैं। अभी अभी मैंने डीकंस्ट्रक्शन थ्योरी पढ़ाई है, उसके करीब मान सकते हैं। जो थ्योरी क्या बोलती है आप देखना कैसे ये बार बार एक चीज़ पर जोर देते हैं कि टेक्स्ट के बहुत सारे मतलब होते हैं, टेक्स्ट के बहुत सारे मतलब होते हैं, टेक्स्ट मल्टी डायमेंशनल होता है। उम्मीद करता हूं आपको इस वीडियो से ये ऐसे समझ में आया होगा दोस्तों। आज की इस वीडियो में बस इतना ही।